हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है socionomics a complete guide for social science. तो बच्चों, आज मैं पार्ट सेकेंड अपलोड करने जा रहा हूँ top hundred MCQ for term one examination for class tenth social study. तो बच्चों, आपके एजुकेटर चंदन सर आपके लिए लगातार हार्ड वर्क करके लेक्चर्स को अपलोड कर रहे हैं और अपना सपोर्ट देने के लिए बच्चों आप प्लीज़ सोशियोनॉमिक्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें। तो बच्चों, आज का ये लेक्चर मैं शुरू करने जा रहा हूँ आज के मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट है, अपने समय को बर्बाद मत करो, बल्कि हर दिन कुछ ऐसा करते रहो जो आपको आपकी मंजिल के करीब ले जाए। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ आइए हम लोग देखते हैं आज पार्ट सेकेंड में कौन-कौन से एमसीक्यू हैं। तो पहला एमसीक्यू जो है बच्चों वो है dash was the first state to establish Panchayati Raj system. तो इस एमसीक्यू में आपसे पूछा गया है कि इंडिया में कौन सा पहला राज्य है जिसने पंचायती राज सिस्टम को इस्टेब्लिश किया। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। तो राजस्थान एक पहला ऐसा राज्य है जिसने भारत में पंचायती राज सिस्टम की शुरुआत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है the first state to be formed on the basis of language was. तो इसमें आपसे पूछा गया है कि वह भारत का कौन सा पहला राज्य है जो कि भाषा के आधार पे बना था। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी, आंध्र प्रदेश। तो Andhra Pradesh first linguistic state है जो कि फॉर्म हुआ था इंडिया में और इसका फॉर्मेशन जो है वो 1953 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है the formation of local government is based on. तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि लोकल गवर्नमेंट का फॉर्मेशन किस आधार पर किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए है, डिसेंट्रलाइजेशन। तो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर के आधार पर ही लोकल गवर्नमेंट का फॉर्मेशन इंडिया में किया गया है। डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर का मतलब ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से पावर को लेना, स्टेट गवर्नमेंट से पावर को लेना और इस पावर को लोकल गवर्नमेंट को दे देना, इसे ही हम लोग डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर कहते हैं। तो हमारे देश में जो लोकल गवर्नमेंट है वो लोएस्ट लेवल गवर्नमेंट है, थर्ड लेवल गवर्नमेंट का है और ये जो लोकल गवर्नमेंट है इसका फॉर्मेशन डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर के आधार पर हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the country following holding together federation. तो बच्चों आपको पता होगा there are two types of federalism, holding together federalism and coming together federalism. तो आप देखोगे कि क्वेश्चन नंबर फोर का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी। तो आप देखोगे कि इंडिया एक ऐसा देश है इन सभी देशों में जहां पर होल्डिंग टुगेदर फेडरलिज्म को फॉलो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है religion promoted by Sinhala was. तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि सिन्हला कम्युनिटी के द्वारा श्रीलंका में किस रिलीजन को बढ़ावा दिया जा रहा था। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए बुद्धिज्म। तो आपको पता होगा बच्चों कि श्रीलंका में सिन्हला कम्युनिटी मेजोरिटी कम्युनिटी था और सिन्हला लैंग्वेज को ही बढ़ावा दिया जा रहा था श्रीलंका में, और जिस रिलीजन को बढ़ावा सिन्हला के द्वारा दिया जा रहा था वो था बुद्धिज्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है number of, uh, times constitution of Belgium was amended to remove conflict between French and Dutch speaker. तो बच्चों आप देखोगे कि बेल्जियम में जो कॉन्फ्लिक्ट था वो फ्रेंच और डच स्पीकर के बीच में था, और इस कॉन्फ्लिक्ट को रिमूव करने के लिए फोर टाइम्स बेल्जियम का कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी फोर टाइम्स। चलिए बच्चों अब हम लोग कुछ और एमसीक्यू को देखते हैं। बच्चों अब हम लोग देखते हैं सेवेंथ एमसीक्यू, और सेवेंथ एमसीक्यू है the earth summit was held in. तो अर्थ समिट हुआ था 1992 में। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन बी 1992। तो अर्थ समिट ब्राजील के एक प्रमुख शहर रियो डी जेनेरियो में हुआ था और जिस ईयर में ये अर्थ समिट हुआ था वो है 1992। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a factor income. तो बच्चों आपको बताना है इस क्वेश्चन में कि कौन सा फैक्टर इनकम नहीं है। फैक्टर इनकम हम उस इनकम को कहते हैं जो कि अर्न किए जाते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के द्वारा, और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चार होते हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल और इंटरप्रेनर। तो बच्चों आप देखिएगा कि लेबर को वेजेस मिलते हैं, लैंड को रेंट मिलते हैं, इंटरप्रेनर को प्रॉफिट मिलते हैं और जो कैपिटल होता है उसे इंटरेस्ट मिलते हैं। तो बच्चों इसमें से आपको ये बताना है कि कौन सा फैक्टर इनकम नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी डोनेशन ये फैक्टर इनकम नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the local name of black soil is. तो आपको बताना है कि ब्लैक सॉइल का लोकल नेम क्या है। तो ब्लैक सॉइल का जो लोकल नेम है वो है रिगुर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन सी रिगुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash soil is found in area with little rainfall, high evaporation and temperature. तो बच्चों आप देखोगे कि ऐसे एरिया जहाँ पे बहुत कम रेनफॉल होते हैं, बहुत ज़्यादा इवेपोरेशन होता है और टेम्परेचर भी हाई रहता है, वो एरिया डेजर्ट एरिया होता है। और डेजर्ट एरिया में जो सॉइल मेनली पाए जाते हैं वो है एरिड सॉइल। तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an example of biotic resource. तो बच्चों on the basis of origin हम लोग रिसोर्स को दो पार्ट में बांट सकते हैं, बायोटिक रिसोर्स और abiotic resource. Biotic resource living resource होते हैं और abiotic resource non living resource होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी फ्लोरा। तो फ्लोरा एक लिविंग रिसोर्स है और लिविंग रिसोर्स को ही हम लोग बायोटिक रिसोर्स कहते हैं। तो जितने भी प्लांट किंगडम हमारे इस अर्थ सरफेस पे प्रेजेंट है वही रिप्रेजेंट किया जाता है फ्लोरा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है economic activities are grouped into. तो जितने भी एक्टिविटीज परफॉर्म होते हैं मेनली टू अर्न मनी, उसे इकोनॉमिक एक्टिविटीज कहा जाता है। तो जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज होते हैं उनको ग्रुप में बांट दिए जाते हैं और हर एक ग्रुप को बोला जाता है सेक्टर्स। तो आप देखोगे कि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो करेक्ट आंसर है वो है option B sectors. Next question है the motive of the public sector is. तो पब्लिक सेक्टर में वो सारे इंस्टीट्यूशन आते हैं that are owned, operated, manage by the government. तो आप देखोगे कि जो पब्लिक सेक्टर है उसका मेन पर्पस होता है पब्लिक वेलफेयर को बढ़ावा देना। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो option C public welfare. Next question है which age group of children is included for net attendance ratio. तो जो नेट अटेंडेंस रेशियो है वो बताता है कि एक सर्टेन एज ग्रुप में कितने परसेंट बच्चे हैं जो क्लासेस को अटेंड कर रहे हैं। और नेट अटेंडेंस रेशियो से एजुकेशन का कंडीशन देश में कैसा है उसके बारे में पता चलता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है फोर्टीन टू फिफ्टीन ईयर्स। तो जो नेट अटेंडेंस रेशियो है वो मेजर करता है जिस ग्रुप को, जिस एज ग्रुप को चिल्ड्रन का, वो है फोर्टीन टू फिफ्टीन ईयर्स। चलिए अब हम कुछ और एमसीक्यू को देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है in which of the following state is black soil found. तो बच्चों आपको इस क्वेश्चन बताना है कि ब्लैक सॉइल इनमें से किस राज्य में पाए जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 15 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी गुजरात। तो गुजरात एक ऐसा राज्य है जहां पर मेनली ब्लैक सॉइल पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है land left without cultivation for more than 5 years is. जब भी हम लैंड को 5 इयर्स या उससे ज़्यादा के लिए बिना कल्टीवेशन के छोड़ देते हैं तो ऐसे लैंड को कहा जाता है कल्टीवेबल वेस्टलैंड। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। पोस्टल लैंड वो लैंड होते हैं, अ, जो जानवरों के चारा के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। करेंट फैलो लैंड वो लैंड होते हैं, अ, जो कि लेफ्ट कर दिए गए हैं बिना कल्टीवेशन के 1 ईयर के लिए। और बैरन लैंड वो लैंड होते हैं जो कि अनफिट होते हैं कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है रावीन्स रेफर्स टू दी। अब रावीन्स क्या होता है? तो रावीन्स जो बैड लैंड्स होते हैं चंबल वैली के, उसे ही रावीन्स कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A, bad lands created by Chambal valley. Next question है the total geographical area of India is. तो इंडिया का जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है वो है 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। तो क्वेश्चन नंबर 18 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है when did Panchayati Raj system became a constitutional entity. तो आपको बताना है बच्चों कि पंचायती राज सिस्टम के बारे में कब जो है वो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया या शामिल किया गया। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी। तो 1992 में, अ, after the 73rd constitution amendment Panchayati Raj system को इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया गया। अब इस लेक्चर का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है what is a coalition government. तो कोalition गवर्नमेंट क्या होता है ये आपको बताना है। तो कोalition गवर्नमेंट हम उस गवर्नमेंट को कहते हैं जो फॉर्म होते हैं टू और मोर देन टू पार्टीज के द्वारा। तो बच्चों आप देखिए कि जब किसी पॉलिटिकल पार्टीज को इलेक्शन के बाद मेजोरिटी नहीं मिलता है गवर्नमेंट को फॉर्म करने के लिए, तो उस केस में टू और मोर देन टू पार्टीज मिल जाते और मिल करके गवर्नमेंट का फॉर्मेशन करते और ऐसे ही गवर्नमेंट को कोalition गवर्नमेंट कहा जाता है। तो बच्चों आप देखोगे कि कोalition गवर्नमेंट में बहुत सारे पार्टी मिल करके गवर्नमेंट का फॉर्मेशन करते हैं, इसीलिए कोalition गवर्नमेंट में पावर शेयर होता है पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन डी है। तो बच्चों, मैंने इस लेक्चर में टोटल ट्वेंटी एमसीक्यू डिस्कस किए हैं और बच्चों मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप पहले खुद से एमसीक्यू को सॉल्व करें और फिर आप आंसर्स को देखें, तब आपको पता चलेगा बच्चों कि आप कितना करेक्ट एमसीक्यू कर पा रहे हो और इससे आपको अपने प्रिपरेशन के भी बारे में पता चल जाएगा। जितना भी मार्क्स आप खुद एमसीक्यू को सॉल्व करके ला रहे हो उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखें। हाँ, एक बार फिर से मैं आपको बच्चों कहना चाहता हूँ कि आप socionomics यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना सपोर्ट लगातार मुझे देते रहें ताकि मैं मोटिवेटेड हो करके आपके लिए इसी तरीके से लेक्चर्स को socionomics यूट्यूब चैनल के ऊपर अपलोड करते रहूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।